गाइस कैसे हैं आप सब लोग? मैं आपका होस्ट धीरज यादव। तो आज हम Review करने वाले हैं tata punch pure base model का। तो देख लेते हैं कि tata punch pure base model में क्या क्या फीचर क्या क्या चीज़ें आपको मिलने वाली है और क्यों tata punch pure मॉडल इतने डिमांडेड है। तो गाइज पहले हम डिस्कस कर लेते हैं गाड़ी की लेंथ विथ हाइट। तो अगर हम यहीं पे गाड़ी की लेंथ की बात करेंगे तो अड़तीस सौ सैंतीस एम एम की लेंथ और यहीं पे अगर मैं विड्थ की बात करूंगा तो 1742 mm की विड्थ आपको मिलने वाली है tata punch pure base model. और यहीं पे अगर मैं हाइट की बात करूंगा तो हाइट भी आपको 1615 mm की हाइट भी मिलने वाली है tata punch माइक्रो एसयूवी के साथ, जो कि काफी सफिशिएंट रहने वाली एक माइक्रो एसयूवी पूरे एसयूवी के टाइप ही दिखती है। यहीं पर अगर इंजन स्पेसिफिकेशन की बात करेंगे तो 1.2 लीटर पेट्रोल रेवेट्रॉन इंजन मिलने वाला है आपको और सिर्फ एक ही फ्यूल ऑप्शन मिलेगा, ओनली पेट्रोल से पेट्रोल ही इंजन दिया गया है tata punch pure सारे ही tata punch. और यहीं पे अगर माइलेज की बात करेंगे तो tata punch में माइलेज भी जो कंपनी ने रियल कर रखा है आर आई सर्टिफिकेट 18.97 पर किलोमीटर की आवर्स की स्पीड पे। और यहीं पे अगर ऑटोमेटिक की बात करेंगे तो 18.82 का माइलेज क्लेम किया है टाटा मोटर्स ने। और इंजन कैपेसिटी की बात करेंगे तो ग्यारह सौ निन्यानवे थ्री सिलेंडर इंजन मिलने वाला है पेट्रोल। और यहीं पर अगर पावर की बात करेंगे तो 63 पीएस की पावर आपको मिलने वाली है 6000 आरपीएम पे। और अगर यहीं पे बात करेंगे टॉर्क की तो एक सौ छियासी पीएस के साथ 6000 आरपीएम पे आपको यहाँ पे सारी चीजें मिलने वाली हैं। तो यहीं पे हमने इंजन की तो सारी बात कर ली। अगर साइड प्रोफाइल की बात करूंगा तो साइड प्रोफाइल पूरी माइक्रो एसयूवी होने के साथ माइक्रो एसयूवी ही दिखती है। और यहाँ पे अगर साइड में टायर साइज की बात करूंगा तो टायर साइज भी आपको 185, 17 और 15 के साथ मिलने वाला है, जो कि एक माइक्रो एसयूवी के साथ काफी अच्छा हाइट के साथ दे रखा है। और यहीं पर अगर ग्राउंड क्लियरेंस की बात करेंगे तो ग्राउंड क्लियरेंस भी आपको 187 mm का मिलने वाला है tata punch के साथ। और tata punch base model सबसे बिक, ज्यादा बिकने का कुछ रीजन भी है, वो मैं आपको अभी वीडियो में हूँ। गाइस तो एक बार फ्रंट साइड की बात कर लेते हैं कि फ्रंट में गाड़ी कैसे दिखती है, फ्रंट लुक कैसा दिखता है। गाइस जो कुछ कस्टमर, कुछ लोगों का मानना है कि tata punch फ्रंट लुक से हैरियर टाइप दिखती है, तो हैरियर टाइप दिखती है तो आप एक बार कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि कैसी दिखती है गाड़ी। गाइस अगर फ्रंट लुक की बात करूंगा तो फ्रंट पे आपको पियानो ब्लैक के साथ एलईडी का भी ऑप्शन मिल जाता है, जो कि ओनली इंडिकेटर रहती है tata punch base pure model में। आपको एलईडी डीआरएल का ऑप्शन नहीं मिलता है। साथ में आपको ब्लैक पियानो फिनिश मिलती है, जो कि टाटा के क्रोम फिनिश बैजिंग के साथ, जो कि गाड़ी को एक स्माइलिंग लुक प्रोवाइड कराती है। और साथ में ही आपको थ्री डी हेडलैम्प का ऑप्शन मिल जाता है tata punch base model pure में। और फॉग लैम्प का स्पेस दे रखा है ट्राई एरो डिजाइन शेप के साथ, जो कि गाड़ी को एयर डैम में कूलिंग के लिए और एक अच्छा लुक प्रोवाइड कराता है। तो गाइस फ्रंट पे आप देख सकते हैं एक आपको आई शेप भी मिल जाएगा, जो कि हॉर्न के लिए होता है, जो कि हॉर्न की बीप के लिए होता है। और यहीं पे टाटा मोटर्स ने कुछ आपको एक यूनिक फीचर भी दिया है, जो कि आप यहाँ देख सकते हैं, जो सिर्फ आपको टाटा मोटर्स की पंच गाड़ी में ही मिलता है। ये एयर वेंटिलेटेड है। इसके बहुत सारे फायदे हैं कि अगर आपकी गाड़ी ऑन हाईवे अच्छी स्पीड पे चल रही है तो एयर का कटाव रहेगा, जिससे गाड़ी की स्टेबिलिटी काफी मेंटेन रहने वाली है।
तो गाइज़ ये तो हमने फ्रंट की बात की, अगर मैं साइड प्रोफ़ाइल से आपको ड्राइवर साइड से दिखाऊँगा तो आपको यहाँ पे पूरी ब्लैक आर्च ब्लैक मिल जाती है साइड से, जो कि नीचे पूरे ग्राउंड के साथ बैक तक जाते हैं। और यहीं पे अगर मैं इंडिकेटर की बात करूँगा मिरर की तो मिरर आपको ब्लैक मिल जाता है विद टर्न इंडिकेटर के साथ, जो कि बेस मॉडल में यहाँ पे नहीं दिया जाता है, लेकिन बेस मॉडल में भी फिर भी यहाँ पे दिया गया जो कि काफी अच्छा लगता है। और गाइज अगर डोर हैंडल की बात करेंगे तो डोर हैंडल भी आपको ब्लैक ही दिया गया है Tata punch base model pure में। तो अगर मैं एक बार बैक लुक की बात करूँगा कि बैक लुक आपको कैसा दिखता है, तो भैया बैक लुक भी काफी अच्छा दिखने वाला है Tata punch base model pure में, जो कि पीछे से देखने से या फ्रंट से देखने को आपको लगेगी ही नहीं कि टाटा का यह बेस मॉडल है। तो एक बार गाइज मैं लाइट की बात करूँगा तो आपको यहाँ पे three D headlamp tri arrow shape के साथ मिल जाएगी, जो कि गाड़ी को एक अच्छा लुक प्रोवाइड कराती है और काफी अच्छा लुक इनहेंस कराती है गाड़ी को बैक से। और यहीं पे मैं बात करूँगा गाड़ी के बैक ने को पूरा पंच क्रोम बैजिंग के साथ मिल जाएगा टाटा मोटर्स लोगो के साथ। और यहीं पे एक बार मैं हाई माइन टेल लैम्प की बात करता हूँ, जो कि काफी अच्छा फीचर है और काफी अच्छा लुक प्रोवाइड कराता है बैक से। और यहीं पे आपको नीचे से rear parking sensor and diffuser का भी ऑप्शन मिल जाता है ट्राई एरो डिजाइन के साथ। तो यहीं पे अगर मैं एक बार बूट स्पेस की बात करूँ, यहीं पे लेके चलते हैं बूट स्पेस की ओर कि बूट स्पेस क्या रहने वाला है tata punch base model में। तो भैया Tata punch pure base model में आपको 366 लीटर का बूट स्पेस मिल जाएगा, जो कि काफी अच्छा रहता है अपने सेगमेंट के हिसाब से। और यहीं पे देखेंगे कि आपको बेस मॉडल में पार्सल ट्रे का भी ऑप्शन मिलता है, जो कि भैया पार्सल ट्रे का ऑप्शन तो इस सेगमेंट के किसी भी बेस मॉडल में आपको देखने को नहीं मिलेगी। और अच्छा बेनिफिट की डिक्की आपको काफी हाइट के साथ खुल जाती है, जिसमें कि आप कोई भी सामान रखने में या कुछ भी निकालने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं रहती है। और गाइस यहीं पर अगर देख लेते हैं कि स्पेस के नीचे आपको एक एक्स्ट्रा किट भी मिल जाती है, जो कि टायर मोबिल किट आती है, जो कि टाटा मोटर्स ने ही प्रोवाइड कराई है अपनी सारी गाड़ियों। और गाइस नीचे ही आपको जैक स्टेपनी, चाबी पाना, टूल किट एंड रिफ्लेक्टर का भी ऑप्शन मिल जाता है। गाइस अगर बूट लैंप की बात करेंगे तो आपको बूट लैंप में भी यहाँ पे जहाँ ऊपर से आपको दोनों मिनी एलईडी लैंप मिल जाती है। यहीं पे लॉक अनलॉक के साथ आपको ये बटन मिल जाता है कि काफी अच्छा रहता है कि यहाँ से आप इसको लॉक और अनलॉक कर सकते हो। और यहीं पे एक हैंडल मिल जाता है इसको बंद करने के लिए। तो गाइज लुक तो गाइज लुक गाड़ी का काफी अच्छा दिखता है माइक्रो एसयूवी के साथ साथ। तो गाइज यहाँ पे आपको एक नई चीज यूनिक मैं दिखाना चाहूँगा, जो टाटा मोटर्स ने अपने वोकल फॉर लोकल की बैजिंग लगाई है, काफी अच्छा है भैया, अपने इंडियन ब्रांड है तो उसका प्रमोशन चाहिए और काफी अच्छा है। तो गाइज एक बार फिर देख लेते हैं गाड़ी के इंटीरियर की और कि इंटीरियर कैसा दिखता है और क्या क्या इंटीरियर बेस मॉडल में रहने वाले हैं। तो चलते हैं गाइज इंटीरियर पे। गाइज तो अभी हम आ चुके हैं ड्राइवर साइड इंटीरियर पे, जो कि आपको टॉप से ही डुअल टोन के साथ रहने को मिलता है। और जो कि यहाँ पे बात करेंगे पावर विंडो की, तो आपको आगे के सिर्फ दो पावर विंडो ही बेस में प्रोवाइड कराए गए हैं, जो कि काफी सफिशिएंट है। अगर price वाइज भी बात करोगे तो गाड़ी एक हैचबैक के रेट पे ही मिल जाती है, जो कि इतने price में आपको एक माइक्रो एसयूवी मिल रही है। तो गाइस एक बार इंटीरियर पे चलते हैं कि इंटीरियर क्या कहने वाला है तो भैया इंटीरियर भी काफ़ी प्रीमियम रहने वाला है। Tata punch base model का काफ़ी अच्छा लुक प्रोवाइड कराता है। तो एक बार गाइज़ अंदर के फीचर में आपको दिखा देता हूँ कि क्या क्या फीचर मिल जाते हैं। से पहले एक चीज मैं दिखा देता हूँ आपको, यहाँ पे एक कीरिंग का भी ऑप्शन मिल जाता है जो कि इस सेगमेंट की आपको किसी गाड़ी में भी नहीं मिलेगा, जो कि काफी अच्छा फीचर रहता है कि आप नाइट व्यू में गाड़ी को चला रहे हैं या फिर चाबी निकालना निकालना चाहते हैं तो उस कंडीशन में काफी अच्छा रहता है कि आपको पता रहता है कि हाँ मुझे चाबी यहाँ लगानी है, इस टाइप पर लगानी है, तो कोई प्रॉब्लम उसमें रहती नहीं है। और साइड में ही आपको एक और सिटी मोड का भी ऑप्शन दे रखा है और एक अच्छा फंक्शन आइडल स्टॉप स्टार्ट का दे रखा है, जो कि आप जानते होंगे कि आइडल स्टॉप स्टार्ट का ऑप्शन काफी अच्छा फीचर कि आप अगर मार्केट में हैं तो मार्केट के हिसाब से इसको यूज कर सकते हैं। Then अगर आप मार्केट में हैं तो इसका क्लिच से पैर हटाएंगे गाड़ी ऑफ हो जाएगी और क्लिच पे पैर रखेंगे तो गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। तो आइडल स्टॉप स्टार्ट ऑप्शन काफी अच्छा ऑप्शन है। तो गाइज एक बार देख लेते हैं गाड़ी के मीटर की ओर। तो गाइज देख लेते हैं एक बार मीटर की ओर कि मीटर में आपको क्या क्या फीचर मिल जाते हैं। तो करते हैं गाड़ी का मीटर ऑन। तो भैया गाड़ी के मीटर की स्टार्टिंग तो काफी अच्छी दिखती है और काफी अच्छा रहता है। तो गाइज बात कर लेते हैं गाड़ी में मीटर में क्या क्या फीचर मिल जाते हैं। तो भैया मीटर में आपको लॉक अनलॉक, कोई भी डोर खुला है या फिर कितने फ्यूल में कितने किलोमीटर चलेगी, क्या क्या सारी चीजें आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। इवन अगर एक भी डोर खुला है वो देखने को मिल जाएगी, किस स्पीड में गाड़ी चल रही है, किस स्पीड में चलनी चाहिए, सारे इंडिकेशन के साथ आपको बता दिए बता देता है मीटर। यहीं पे अगर स्टेयरिंग की बात करेंगे तो स्टेयरिंग भी भैया आपको नॉर्मल मिल जाता है बेस मॉडल में और काफी अच्छा लुक प्रोवाइड करता है, जो कि फ्लैट बॉटम स्टेयरिंग रहने वाला है। फ्लैट बॉटम स्टेयरिंग काफी अच्छा रहता है जब आप ड्राइव करते हो या फिर आपका टमी ज्यादा निकला है तो उस कंडीशन में आपको काफी बेनिफिट दिखा दिला देता है ट्राई फ्लैट बॉटम स्टेयरिंग। और यहीं पे अगर मैं एसी बैंड्स की बात करूंगा तो एसी बैंड भी आपको dual tone piano black finish के साथ दिए गए हैं, जो कि काफी अच्छा रहता है। और डैशबोर्ड की बात करोगे तो डैशबोर्ड भी आपको डुअल टोन के साथ रहने वाला है, ट्राई एरो डिजाइन के साथ, जो कि काफी अच्छा लुक प्रोवाइड कराता है। आप देख सकते हैं काफी अच्छा रहने वाला है, जो कि पूरा स्क्रैच लेस है और काफी अच्छा ही देता है, जो कि एक गाड़ी को बेस मॉडल के हिसाब से काफी अच्छा मोड किया। और यहीं पर अगर मैं एसी बैंड्स की बात करूंगा तो एसी बैंड भी आपको काफी अच्छे दिखाए गए हैं, जो कि काफी सारे बटन आपको मिल जाएंगे, defogger, on off, AC, fan speed, सारी चीजें आपको यहीं पे मिल जाएंगी। और गियर नॉब की बात करूँ तो गियर नॉब भी भैया काफी अच्छी और ये भी पियानो ब्लैक फिनिश के साथ मिलता है। और यहाँ पे एक यूटिलिटी स्पेस भी मिल जाता है, आप यहाँ पे काफी चीजें रख सकते हो। तो अब आती है भैया बात म्यूजिक सिस्टम की। Tata punch base model में म्यूजिक सिस्टम नहीं आता है, इसको आप एक्स्ट्रा लगा सकते हो या फिर tata punch pure base model में एक रिदम पैक आता है, आप रिदम पैक ले सकते हो। तो रिदम पैक में आपको म्यूजिक सिस्टम का ऑप्शन मिल जाएगा, जो कि बेस मॉडल भी इस price के हिसाब से तो काफी सफिशिएंट रहने वाला है भैया। गाइस तो म्यूजिक सिस्टम नहीं आएगा तो म्यूजिक सिस्टम आप अलग से एक्स्ट्रा भी लगा सकते हैं, नहीं तो पंच का एडवेंचर या फिर प्योर रिदम भी आता है, उसमें आपको म्यूजिक सिस्टम मिल जाता है। तो यहीं पे अगर मैं ग्लव बॉक्स की बात करूंगा, ग्लव बॉक्स भी आपको काफी अच्छा मिलता है, जो कि तो ग्लव बॉक्स में सारी चीजें हैं, काफी स्पेस है, डुअल कैबिन के साथ स्पेस आ जाएगा, ये चिल्ड नहीं रहेगा और इसमें भी बड़ा और काफी सफिशिएंट रहने वाला है ग्लव बॉक्स।
Guys Tata Punch base pure model में आपको यहाँ पे एक 12 वोल्ट का चार्जर यहाँ पे एक इनेबल मिल जाएगा, जो कि काफ़ी अच्छा दिया है, क्योंकि बेस मॉडल में भी कोई चार्जर वगैरह का कोई ऑप्शन नहीं दिया जाता है। तो गाइस सीट की बात करूँगा तो सीट भी काफ़ी कंफर्ट रहने वाली है आपकी फैब्रिक सीट के साथ। यहीं पर फिर बात कर लेते हैं बैक स्पेस की कि बैक में क्या स्पेस मिल जाता है, क्या क्या चीज़ें, कितना स्पेस, लेग रूम क्या है। तो चलते हैं एक बार बैक साइड पे, एक बार बात कर लेते हैं गाड़ी की लेग रूम की कि लेग रूम लेग रूम गाड़ी में क्या मिलने वाला है। तो गाड़ी में बैक स्पेस भी काफ़ी अच्छा दिया गया, लेग रूम भी काफ़ी अच्छा दिया गया। और सीट कंफर्ट की बात करेंगे, फैब्रिक सीट है तो एक बार बैठ के भी देख लेते हैं कि सीट कंफर्ट है। तो सीट तो काफ़ी कंफर्ट रहने वाली है Tata punch pure base model में भी। तो गाइज सीट के मामले में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है और काफ़ी अच्छा स्पेस है, बैक स्पेस भी काफ़ी अच्छा मिल जा रहा है, जो कि काफ़ी सफिशिएंट रहने वाला है। गाइस तो हमने बैक स्पेस तो देख लिया है कि लेग रूम, थाई सपोर्ट क्या रहने वाली है। और यहीं पे एक चीज़ जो बेस्ट है Tata punch में कि आपको डोर भी 90 डिग्री ओपन मिल जाएंगे, चारों डोर 90 डिग्री ओपन में मिल जाएंगे, जो कि काफ़ी अच्छा ऑप्शन रहता है। गाइस अगर यहीं पे हम गाड़ी के की की बात करेंगे तो गाड़ी में आपको नॉर्मली स्पेयर की टाइप ही मिल जाएगी, कोई भी आपको रिवर्स सेंटर लॉकिंग का ऑप्शन बेस मॉडल में नहीं मिलता है। तो गाइस हमने Tata punch pure base model का कंप्लीट Review कर लिया है। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.